बौध धर्म की इन पाँच शिक्षाव में छुपे हुए हैं रहसे जानते ही बदल जाएगी किस्मत नमश्कार मैं हूँ सिम्रन और आप देख रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्प्रीच्वल बौध धर्म एक प्राचीन धर्म है जो भगवान बुद्ध के उपदेशों और उनके जीवन के आदोर्शों पर अधारित है ये धर्म मानवता शांती और समरस्ता के सिध्धानतों पर अधारित है और सभी जीवों के साथ समान और न्याय पूर्ण विवार की प्रेड़ना क बौध धर्म में दान, शिक्षा और सेवा को महत्व दिया जाता है और इन्हें अपने समाज और समू के लिए योगदान करने का आदर्श माना जाता है बौध धर्म के विश्वासी सधार्णता चार नोबल सत्य के अनुसार अपने जीवन का नियंतरन करते हैं अध्यात्म अहिंसा, दान और समता यह धर्म ध्यान और ध्यान की मार्ग दरशी का देता है और जीवन में सुख और शांती की प्राप्ती के लिए अनुशासन और साधना को महत्वो देता है बहुत धर्म मानवता, शांती और समरस्ता के सिधान्टों को प्रचालिद करता है आज समाज में न्याय और सहानु भूती को बहुत धर्म भड़ावा देता है इस धर्म के अनुयाई अपने जीवन में शानती और संतोष का अनुभव करते हैं और समरिद्धी की दिशा में अग्रसर होते हैं बौद धर्म की पांच शिक्षाएं कौन सी हैं चलिए इसके बारे में आपको बताते हैं दुख ही जीवन का सार है जी हाँ दुख का कारण क्या है देखे त्रिशना या इच्छा दुख का कारण है महीं त्रिशना का त्याग दुख का निरोध है अश्टांगिक मार्क दुख का निरोध मार्क है इसी के साथ दूसरे शिक्षा है कर्म और पुनरजन कर्म हर कर्म का हमें फल प्राप्थ होता है वहीं मृत्यों के बाद आत्मा किसी ना किसी रूप में फिर से जन लेती ही है इसी के साथ तीसरा है त्री रतने जिसमें पहला है बुद्ध यानि कि ज्यानो दई और शिक्षक, दूसरा है धर्म यानि कि बुद्ध की शिक्षाएं और तीसरा है संग यानि कि बौध समुदाएं चौथे नंबर पर आता है मध्यममार्वी यानि कि अतिवादी विचारों से बचना और संतुलित जीवन जीना प्रतियक शिक्षा के बारे में अधिक जानने के लिए आप बौध धर्म के ग्रंथों का अध्यान तो कर सकते हैं या किसी बौध शिक्षक से आप बात भी कर सकते हैं चार आर्य कि ब्हुत धर्म के मौल भूर्भू शिक्षा है आश्टांगेक मार्ग, दुख से मुक्ति पानी का मार्ग, कर्म और कुनर जबौध धर्म के बहत्युकूं स्थान है तुरे रत ने बहुत धर्म के तीन अधार हैं मध्यमामार्ग बहुत धर्म का मूलधूट दर्शन है फिलाल के लिए इतना ही ऐसी होज अनकारियों के लिए आप देखते रहे हैं नेक्स नाइन स्पीच्वल तब तक के लिए धन्यवाद